तो अगर आप बिहार से हैं और बिहार में job करना चाहते हैं तो दोस्तों इस साल यानी 2021 आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ढाई लाख लोगों को मिलेगा सरकारी नौकरियाँ। दोस्तों किस किस पद में कितनी भर्ती आई है, चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। इसलिए लोग कहते हैं बिहार में अब आया है बाहर, नया साल पे आपको लेके आया है नीतीश कुमार, अढ़ाई लाख लोगों को मिलेगा job यानी नौकरियाँ। तो चलिए किस क्षेत्र में कितना आया है वैकेंसियाँ, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारियाँ जानते हैं। तो दोस्तों चैनल पर नहीं आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को भी लाइक कीजिए। बिहार में अढ़ाई लाख लोगों को मिलेगी नौकरियाँ। दोस्तों किस पोस्ट में कितना आया है, चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं डेढ़ लाख पदों पे होगी शिक्षा विभाग में बहाली। साथ ही दोस्तों उनतीस हज़ार पदों पे सिपाही, दरोगा, एजेंट की बहाली ली जाएगी। साथ ही दोस्तों आपको स्वस्थ पंचायती राज के तहत भी यहाँ पे वैकेंसी आई है। साथ ही संविदा आधारित विभिन्न पदों पे वैकेंसी आई है। तो दोस्तों किस डिपार्टमेंट में कितना आया है, ये संभवतः किस ईयर यानी 2021 में क्या बहाली निकल जाएगी, इसके बारे में सारा डिटेल में दोस्तों दिया गया है। चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आप सभी लोग को बताने वाला हूँ और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं शिक्षा विभाग की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, जहाँ पे दोस्तों प्रारंभिक शिक्षक को चौरानवे हज़ार पदों पे निकाली गई है। साथ ही दोस्तों माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए तीस हज़ार बीस, साथ ही सहायक प्रधानाध्यापक के लिए छियालीस सौ अड़तीस पोस्ट, साथ ही उत्क्रमित हाई स्कूल प्लस टू के लिए तैंतीस हज़ार पदों पर ली जाएगी बहाली। तो जो स्टूडेंट अब सरकार सरकारियाँ नौकरियाँ लेना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा बम्पर भर्ती लेके आ रहा है 2021 में। तो दोस्तों अगर आप लोग शिक्षा विभाग यानी डिपार्टमेंट में अगर आप यहाँ पे वर्क करना चाहते हैं तो आपके लिए दोस्तों ढाई लाख यहाँ पे वैकेंसियाँ निकल के आई है, जिसमें से दोस्तों आपको डेढ़ लाख आपको शिक्षा डिपार्टमेंट में दिया गया है। उसके बाद दोस्तों परिवहन विभाग में भी, उसके बाद यहाँ पे परिवहन विभाग में भी वैकेंसियाँ निकल के आई है, जिसमें दोस्तों प्रवर्तन अवसर निरीक्षक के लिए 212 और चंचल दस्त सिपाही के लिए तेरह सौ इक्यासी पोस्ट। उसी प्रकार वन एवं जलवायु परिवर्तन में भी लगभग अढ़ाई सौ के आसपास आए हैं। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे बिहार सेवा आयोग के तरफ से चौबीस और चौंसठवीं और पैंसठवीं और छियासठवीं के तहत तेरह सौ तिरानवे पोस्ट यहाँ पे बताया गया है। साथ ही न्यायिक सेवा के लिए दो सौ इकहत्तर, उसी प्रकार यहाँ विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के लिए इंजीनियर और पॉलिटेक्निक कॉलेज के लिए तीन हज़ार और साथ ही गैर शैक्षिक पद के पाँच हज़ार। उसी प्रकार दोस्तों गृह विभाग में यहाँ पे वैकेंसियाँ आई है, जिसमें दोस्तों बहुत सारा यहाँ पे भी वैकेंसी आई है, जिसमें दोस्तों सिपाही सिपाही हो गया, होमगार्ड के होमगार्ड के लिए निकाला गया है, चालक सिपाही के लिए निकाला गया है, ड्राइवर का निकाला गया है, उसी प्रकार स्वास्थ्य विभाग में भी निकाला गया है। उसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पंचायती राज विभाग में भी दिया गया है। तो दोस्तों इस बार 2.5 लाख यहाँ पे आपको नौकरियाँ मिलने वाली है बिहार में। तो दोस्तों आप किस सेक्टर में जाना चाहते हैं उस सेक्टर का तैयारी करें। साथ ही दोस्तों इसका लेटेस्ट जो अपडेट आएगा वो मैं आप सभी लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। और दोस्तों अगर इसका आप लोग को पीडीएफ चाहिए तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं जल्द ही पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।